हेलो एवरीवन, आज चैप्टर नंबर 14 semiconductor devices के लेक्चर नंबर 13 में हम लोग डिस्कस करेंगे what are VI characteristics of PN junction diode. अगर बात की जाए vi characteristics की क्या होते हैं vi characteristics, तो इसको समझने के लिए एक सिंपल सा मैंने यहाँ पर एग्जांपल बनाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ग्राफ ड्रॉ किया है करंट वर्सेस वोल्टेज के बीच में। तो जब आप एक P N junction diode के एंड्स पर वोल्टेज अप्लाई करते हो, यानी कि कोई बैटरी लगाते हो, और जब P N junction diode से वोल्टेज अप्लाई करने की वजह से उसमें करंट फ्लो होता है, तो आप एक ग्राफ ड्रॉ कर रहे हो जिसमें वोल्टेज एक एक्सेस पर है और करंट एक एक्सेस पर है। तो ये जो ग्राफ आपने ड्रॉ किया है जिसमें वोल्टेज और करंट के बीच में ग्राफ जो आपने ड्रॉ किया है, इस ग्राफ को हम लोग बोलते हैं vi characteristics. तो यहाँ पर हम समझ लेते हैं इसे। When the graph is drawn between applied voltage and current flowing through the diode, then this graph is simply called as VI characteristics of PN junction diode. तो भाई कुछ नहीं है ये कि आपने जो अप्लाई किया वोल्टेज PN junction diode के एंड्स पे, वो वोल्टेज और दूसरा उसमें फ्लो होने वाला करंट, उस करंट के बीच में एक सिंपल ग्राफ है। बात आती है कि ये vi characteristics कितने टाइप के होते हैं, तो भाई ये vi characteristics two types के होते हैं। पहला है फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स जो हम आज के इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे डिटेल में, और एक होता है रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स जो हम अगले लेक्चर के दौरान डिस्कस करेंगे। क्या है फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स कि अगर आपके पास एक P N junction diode है और आपने पी साइड को बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट किया और एन साइड को बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट किया, तो आपने यहाँ पर एक वोल्टेज अप्लाई किया जो कि फॉरवर्ड वोल्टेज है। ठीक है, फॉरवर्ड वोल्टेज हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में, forward bias voltage, reverse bias voltage है ना। तो हमने फॉरवर्ड बायसिंग की है इसकी, फॉरवर्ड बायसिंग के दौरान वोल्टेज अप्लाई करेंगे, ठीक है, और इसमें फॉरवर्ड बायसिंग के दौरान इसमें करंट फ्लो होगा। तो हमने क्या किया, एक ग्राफ ड्रॉ किया करंट वर्सेस वोल्टेज, और यही कहलाएगा फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, तो आज हमको इस ग्राफ की डिटेल स्टडी करनी है। इस ग्राफ को स्टडी करने से पहले हम लोग देख लेते हैं अपने सर्किट डायग्राम को। बात की जाए बोर्ड में, तो बोर्ड में जब एक क्वेश्चन आता है तो बोर्ड में क्वेश्चन टू मार्क्स में पूछा जाता है और आपको सिंपल तीन पॉइंट्स लिख करके आने होते हैं, साथ के साथ ये ग्राफ बना करके आना होता है। ठीक है, मैंने ये भी देखा है पीवाईक्यूज में कि वहां पर ये भी दिया हुआ है सर्किट डायग्राम, तो सर्किट डायग्राम ऐसा इतना नोटिसेबल नहीं है, लेकिन हाँ ये तीनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं बहुत ज़्यादा। मैंने बहुत कॉम्पैक्ट फॉर्म में तीनों पॉइंट्स लिखे हैं, साथ के साथ आपको ग्राफ वहाँ पर पेपर में बना के आना है। तो डिटेल डिस्कशन करने से पहले आपको एक बार सर्किट डायग्राम पे भी नज़र डालनी पड़ेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक P N junction diode बनाया है जिसमें मैंने इसकी फॉरवर्ड बायसिंग की है, और अगर आपको जानना है कि फॉरवर्ड बायसिंग कैसे है तो आप ध्यान से देख सकते हैं। यहाँ पे पी साइड को मैंने बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट किया, आप देख सकते हैं this is positive terminal of battery. P side को मैंने जो है पॉजिटिव से कनेक्ट किया है बैटरी के, और एन साइड को मैंने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है। साथ के साथ यहाँ पर वोल्टेज को नापने के लिए कि हमने P N junction diode के एंड्स पे कितना वोल्टेज लगाया, उस वोल्टेज को नापने के लिए मैंने यहाँ पर एक वोल्टमीटर लगाया है। और साथ के साथ आप जानते हैं कि P N junction diode में जब करंट फ्लो होता है फॉरवर्ड बायसिंग के दौरान, तो वो करंट मिली एम्पियर की रेंज का होता है, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पर मिली एमीटर यहाँ पर ना रखा है, क्योंकि यहाँ पर जो करंट फ्लो होगा वो मिली एम्पियर की रेंज का होगा, इसीलिए यहाँ पर करंट को नापने के लिए मिली एमीटर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग यहाँ पर अमीटर बना करके ना आ जाए कि ए मत लिख दीजिएगा भाई, मिली एम्पियर का करंट फ्लो होता है तो आप मिली एम्पियर के लिए मिलीमीटर का यूज़ करेंगे। बात आती है सर ये एरो किसको शो कर रहा है, तो एरो यो है यहाँ पर एक वेरिएबल बैटरी का काम कर रहा है जो आपको रिप्रेजेंट कर रहा है। सर वेरिएबल बैटरी समझ में नहीं आया। अरे आप लोगों ने स्टेबलाइजर देखे होंगे जिसमें दो वोल्ट, चार वोल्ट, छः वोल्ट, आठ वोल्ट, दस वोल्ट कर लेते थे, नॉब लगी होती थी। इसी तरीके से यहाँ पर जो बैटरी लगी हुई है उसमें भी नॉब लगी हुई है। इसका वोल्टेज हम एडजस्ट कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, वोल्टेज को बढ़ा या घटा सकते हैं, ठीक है भाई। तो ये चीज़ हमने यहाँ पर शो किया है एरो के जरिए। बात की जाए स्टेप बाय स्टेप इस ग्राफ की, तो पहला पॉइंट हम यहाँ पर इस ग्राफ में से जो हमने देखने को मिला है उस पहले वाले पॉइंट को यहाँ पर लिखा है और, और भी पॉइंट्स डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप ध्यान से देखें इस ग्राफ को, सबसे पहले बिना मैं एक्सप्लेन करने से पहले ही एक चीज़ तो समझ में आ रही है क्या, कि जो मैंने ग्राफ यहाँ पर ड्रॉ किया है जिसमें वाई एक्सिस पर मैंने करंट को शो किया है और एक्स एक्सिस पर मैंने वोल्टेज को शो किया है, ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं है। अगर ये graph voltage versus current graph अगर स्ट्रेट लाइन ना हो तो भाई वो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं कर रहा। याद करिए टेंथ क्लास की नॉलेज से, टेंथ क्लास की आपको नॉलेज में आपको इतनी चीज तो पता है कि अगर voltage versus current graph straight line है तो वो मटेरियल ओम्स लॉ को फॉलो कर रहा है। अगर यहां पर देखा जाए तो voltage versus current graph straight line नहीं है, यानी कि ये जो ग्राफ है ये ओम्स लॉ को फॉलो नहीं कर रहा, यानी कि P N junction diode Ohm's law को फॉलो नहीं करता, P N junction diode ohmic conductor नहीं है क्योंकि वो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करता। तो पहला पॉइंट सिंपल है, the V I graph is not a straight line, यानी कि P N junction diode does not obey Ohm's law, P N junction diode Ohm's law को फॉलो नहीं करता। दूसरा पॉइंट जानने से पहले आपको कुछ बेसिक बातें मुझे बतानी पड़ेंगी। याद करिए मैंने यहाँ पर यहाँ पर ये चीज़ डाटा शो भी किया है। सिलिकॉन के लिए बैरियर वोल्टेज कितना होता है? सिलिकॉन के लिए बैरियर वोल्टेज होता है बेटा 0.7 वोल्ट और जर्मेनियम के लिए बैरियर वोल्टेज होता है 0.3 वोल्ट, ठीक है भाई। अब बैरियर वोल्टेज क्या है याद करिए, हमारे पास डिप्लीशन लेयर होती है। डिप्लीशन लेयर में क्या होता है, बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड, जो कि इधर एन साइड में काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉन्स को पी साइड में काफ़ी सारे होल से मिलने नहीं देता, ठीक है। अब उस बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से बैरियर वोल्टेज भी डेवलप होता है, आपको मालूम है वो बैरियर वोल्टेज कितना है, सिलिकॉन के लिए 0.7 वोल्ट है और और जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट होता है। अगर वो बैरियर वोल्टेज हम क्रॉस करवा दें फॉरवर्ड बायसिंग में, लास्ट लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि अगर अप्लाइड वोल्टेज बैरियर वोल्टेज से ज़्यादा है तो फिर करंट फ्लो होने लग जाता है, है ना, और अगर अप्लाइड वोल्टेज बैरियर वोल्टेज से कम है तो करंट फ्लो नहीं होता है, क्योंकि जंक्शन पे मौजूद रुकावट इलेक्ट्रॉन को होल से मिलने नहीं देती। अगर आपको ये चीज़ डिटेल में सीखनी है तो आपको लास्ट लेक्चर यानी कि फॉरवर्ड बायसिंग को समझना पड़ेगा डिटेल में, और तब आप इस लेक्चर को समझेंगे तो और आसान हो जाएगा ये फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो चलिए दूसरे पॉइंट को समझते हैं। यहाँ पर ये आप ग्राफ को ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये क्या हो रहा है।
हम वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं, हमने वोल्टेज को 0.2 किया तो भी करंट बहुत ही नेग्लिजिबल करंट फ्लो हो रहा है, ना के बराबर करंट, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल करंट है। 0.4 पर भी लगभग लगभग ना के बराबर करंट है, 0.6 पर भी negligible current, very small amount of current जो हमने डिटेक्ट भी नहीं कर पा रहे हैं। आप देख सकते हैं ग्राफ लगभग लगभग जीरो पर है। लेकिन जब हम अपना अप्लाइड वोल्टेज को, जब हम अपने अप्लाइड forward bias वोल्टेज को 0.6 से ज्यादा बढ़ाते हैं, सपोज करिए 0.7 या उससे ज्यादा, 0.7 या उससे ज्यादा, तो करंट फ्लो होना स्टार्ट करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बिहेवियर है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ कि 0.6 और 0.7 तक, मैं बोलूं 0.7 और उससे पहले तक, 0.7 और उससे पहले पहले अगर वोल्टेज की वैल्यू थी हमारी अप्लाइड वोल्टेज की, हमारा अप्लाइड वोल्टेज मैंने 0.1 किया, कोई करंट फ्लो नहीं हुआ, 0.3 किया, कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, 0.5 किया तो भी कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, 0.6 किया तो भी लगभग लगभग कोई करंट है ही नहीं वहां पर, लेकिन मैंने 0.7 किया तुरंत करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गया, 0.7 और उसके बाद से करंट फ्लो होना स्टार्ट होता जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि याद करिए जब मैंने आपको P N junction diode की फॉरवर्ड बायसिंग पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको ये बताया था कि सिलिकॉन के लिए बैरियर वोल्टेज कितने का होता है। सिलिकॉन का बैरियर वोल्टेज होता है कितना, 0.7 वोल्ट। अगर मेरा अप्लाइड वोल्टेज 0.7 वोल्टेज से कम होगा तो इसका मतलब ये है कि वो जो जंक्शन पे मौजूद रुकावट है वो इलेक्ट्रॉन को होल से मिलने नहीं देगी और करंट फ्लो नहीं होगा। तो मैंने यहीं पर ये चीज़ ये एक्सपेरिमेंटली भी शो हो रही है क्या, और आपके एग्जाम में भी प्रैक्टिकल का इसका है जो हम लोग डिस्कस करेंगे अभी आगे, प्रैक्टिकल आपको क्लास में कराएंगे। आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये चीज़ को साफ साफ क्लियर है कि जब आपका अप्लाइड वोल्टेज, जैसे जैसे आपका अप्लाइड वोल्टेज बैरियर वोल्टेज से कम रहेगा तब तक आपको कोई भी करंट उसमें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि बैरियर पे मौजूद वोल्टेज यानी कि बैरियर वोल्टेज आपके अप्लाइड वोल्टेज से ज़्यादा है और वो करंट को फ्लो होने नहीं देगा। इसीलिए यहाँ पर करंट फ्लो नहीं हुआ है क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ के होल से नहीं मिल पाया। ओके, सो यहाँ पर इस चीज को पढ़ते हैं। Initially negligible current flows through the diode as we increase forward bias voltage. हम शुरुआत में जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाते हैं वैसे वैसे हमें देखने को मिलता है कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा है, और बिल्कुल नेग्लिजिबल करंट फ्लो होता है, लगभग ना के बराबर करंट। एक आध इलेक्ट्रॉन बैरियर को क्रॉस कर पाता है, वो भी मतलब उसे एनर्जी इतनी मिल जाती है तो एक आध इलेक्ट्रॉन बैरियर को क्रॉस कर जाता है, क्वांटम इफेक्ट है वो, तो क्योंकि प्रोबेबिलिटी तो रहती है, क्वांटम इफेक्ट एक आध क्रॉस कर गया तो थोड़ा बहुत करंट देखने को मिला, मतलब बहुत ही नेग्लिजिबल करंट होता है, इसको आप इग्नोर भी कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये, initially negligible current flow through the diode as we increase forward bias voltage because applied voltage is lesser than barrier voltage. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। शुरुआत में कोई करंट क्यों फ्लो नहीं हो रहा है? क्योंकि हमारा अप्लाइड वोल्टेज बैरियर वोल्टेज से कम है, इसीलिए करंट फ्लो नहीं हो रहा है। अब और इस बैरियर वोल्टेज का दूसरा नाम क्या होता है बेटा? इस बैरियर वोल्टेज का दूसरा नाम होता है थ्रेशोल्ड वोल्टेज या फिर नी वोल्टेज। ये वो वोल्टेज जिससे नीचे नीचे हमको कोई भी करंट देखने को नहीं मिलता है, उस वोल्टेज को बोलते हैं बैरियर वोल्टेज या फिर थ्रेशोल्ड वोल्टेज या फिर नी वोल्टेज। हमको अपने अप्लाइड वोल्टेज को इससे ज़्यादा रखना पड़ेगा। अगर ये वोल्टेज हमारा अप्लाइड वोल्टेज इस वोल्टेज से कम है, यानी कि सिलिकॉन के लिए 0.7 से कम हुआ, भाई साहब मतलब ही नहीं है कोई करंट फ्लो आपको ज़्यादा करंट फ्लो होने को देखने को मिले, नहीं करंट फ्लो होता है। जैसे ही आपका वोल्टेज, अब मैं बात करता हूँ तीसरे पॉइंट की, और ये ग्राफ आप देख सकते हैं, जैसे जैसे मेरा अप्लाइड वोल्टेज बैरियर वोल्टेज को क्रॉस करता है, जैसे जैसे मैं वोल्टेज और बढ़ाता हूँ करंट बहुत तेजी से यहाँ पर बढ़ रहा है। आप देख सकते हैं करंट बहुत तेजी से राइज कर रहा है। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होती है, एनसीईआरटी में लिखा है वर्ड एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होती है। हल्का सा भी वोल्टेज बढ़ाऊंगा एकदम से देखिए करंट कितना बढ़ गया, और हल्का सा वोल्टेज बढ़ाऊंगा करंट और तेजी से और बढ़ गया। तो यहाँ पर एक चीज क्या नोटिस हो पा रही है क्या, कि एज द अप्लाइड वोल्टेज, हमारा अप्लाइड forward bias वोल्टेज है जो मैं वोल्टेज बढ़ाता जा रहा हूं धीरे धीरे करके, यदि अप्लाइड वोल्टेज हमारा एक्सीड कर जाता है, क्रॉस कर जाता है, किसको क्रॉस कर जाता है, बैरियर वोल्टेज को क्रॉस कर जाता है, जिसे हम लोग थ्रेशोल्ड वोल्टेज भी बोलते हैं, तो इस केस में करंट बहुत तेजी से बढ़ने लग जाता है। Current increases very very rapidly, exponential growth होती है करंट की with the increase in forward bias voltage. तो जैसे जैसे forward bias वोल्टेज बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे करंट बहुत तेजी से बढ़ना स्टार्ट कर देता है। तो अब से आप स्ट्रेट लाइन नहीं बनाएंगे, इसे straight, this is not a straight line, this is exponential curve, it's a curve, और बहुत तेजी से राइज कर रहा है कर्व, ठीक है, एक्सपोनेंशियल ग्राफ है। So this is the graph for forward bias characteristics of PN junction diode. यहाँ करंट किस रेंज का है, मिली एम्पियर की रेंज का है, और अप्लाइड वोल्टेज वोल्टेज वोल्ट में है, ठीक है। सो आज के इस लेक्चर में हम लोग इतना ही डिस्कस करते हैं।